नमस्कार मित्रों में पंडित तकिल चुकली यूट्यूब के माद्यम से यह जो छोटा सा पौधा आप देख रहे हैं सफेद फूल लगे हुए इसमें इसी समय यह फूलता है यह है नाए गडू नाए यह जहर के जैसा गडू है इसको पहचान लीजिए देख लीजिए कैसा भी मलेरिया बखार हो भूई आउला और इस नाए को मिला दीजिए और दो दो एक चम्मस सुबह बहुत कडू हता है एक चम्मस सुबह उनको ने पानी से एक दुफेर और एक जात को पिला दीजिए कैसा भी बुखार हो कितना भी पुराना हड़ी का बुखार जोडों का बुखार जोडों का दर्थ उसमें भी यह बहुत काम करता है जिसको बहुत दिनों तक बुखार आता है मलेरिया के बाद फिर उतरता नहीं है साम को थोड़ा सा बुखार आता ह और फिर अच्छा नहीं लगता उसको तो यह वह नाय यह रक्त सोधक है बहुत बढ़िया रक्त सोधक है लीवर पे भी यह बहुत अच्छा काम करता और मूत्र संस्थान आपके मूत्र संस्थान वगर किसी प्रकार की बीमारी है तो उसको भी यह बिलकुल जड़ से ठीक करत है हम इसका एक चून बनाते हैं चार-पांच चीजे मिला के मित्रों आप भी बना लिजिए इसका चून बहुत दिव चून बनता है इसका रक्त सोधक बनता है कड़ू जरूर है यह पर केसे भी अगर आप इसको दो तीन बार साल में अगर खाले इसके चून को तो आपको क इसको जरूर बनाई है चूर्ण को अपने घर पर यह बस यह से पत्थर के उपर उगा रह गाई है थोड़ा सा देखने में तकलीब जरूर होती है पर यह बहुत काम की और शदी है मित्रो तो यहां दिखाए मुझे यह नाएक अंदलग होता है यह नाए है तो नमस्कार मित् झाल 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 झाल